भाइयों बहनों नमस्कार, all India anganwadi news channel में आपका स्वागत है। चैनल से जुड़ने के लिए नीचे दिख रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है, फिर साइड में एक नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी बन के आएगी, उस पर जब आप दबाएंगे तो तीन घंटी आपको दिखेंगी, जिनमें सबसे ऊपर आल वाली घंटी आप लोगों को दबा लेनी है। भाइयों बहनों नमस्कार, all India anganwadi news channel की आज शाम की सच्ची खबरों में आप सबका स्वागत है। सभी लोग वीडियो को एक बार जल्दी से लाइक कर दीजिए, उसके बाद पूरा वीडियो ध्यानपूर्वक देख करके जाना। आज के इस वीडियो में आप लोगों को भर्ती के संबंध में भी हम बताने वाले हैं। शिक्षकों के पदों पर भर्तियां निकली हैं, किस राज्य में निकली हैं, क्या पूरा प्रोसेस है, कब से ऑनलाइन आवेदन होंगे, सब कुछ जानने को आपको मिलेगा। साथ ही एक ये सरकारी आदेश जो आपकी स्क्रीन पर अभी दिख रहा है, ये है उत्तर प्रदेश से, और यहां पर आपको बताना चाहेंगे कि उत्तर प्रदेश में निदेशालय बाल विकास सेवा पुष्टाहार विभाग से 4 जनवरी को कल ही एक सरकारी आदेश ये निकला है और उत्तर प्रदेश में समस्त जिला कार्यक्रम जो अधिकारी हैं, प्रभारी हैं, इन सबको लेटर भेज दिया गया है। तो पूरे उत्तर प्रदेश की आंगनबाड़ी बहनों ध्यान दीजिए और ध्यानपूर्वक सुनिए। पहली बात तो वीडियो को लाइक कर देना और जो चैनल से अगर नहीं जुड़ी है बहनें वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपनी बेल को भी आल पर दबा लें, ताकि हर एक वीडियो जब भी हम डालें चैनल पर तो आपके फोन में वो आसानी से आपको मिल जाए। तो अब बात करते हैं सर्वे के अनुसार आंगनबाड़ी केंद्रों के जो लाभार्थी हैं उनकी वास्तविक जो संख्या की सूचना है वो प्रेषित करने के संबंध में निदेशालय से यह सूचना मांगी गई है डीपीओ लोगों से। तो जो लाभार्थी आपके आंगनबाड़ी केंद्र के वास्तविक हैं उनकी सूचना मांगी जा रही है, क्योंकि आप सबने देखा होगा पोषण ट्रैकर पर कुछ और लाभार्थी, एमपीआर की रिपोर्ट जाती उसमें कुछ और लाभार्थी, और इसी वजह से काफी दिक्कतें भी आती हैं। तो यहां पर आपको बताना चाहेंगे इस वाले आदेश में कल निदेशालय से क्या बोला गया है लाभार्थियों की संख्या के विषय में, तो एक बार जरूर जानना। लिखा है, कृपया निदेशालय पत्र संख्या ग्यारह चौंतीस जो दिनांक 24/12/2021 का संदर्भ ग्रहण करें, जिसके द्वारा आंगनबाड़ी केंद्र के जो लाभार्थी हैं, जैसे कि 6 माह से 3 वर्ष के जो बच्चे, 3 से 6 वर्ष के बच्चे, गर्भवती धात्री महिलाएं और 6 माह से 6 वर्ष के जो बच्चे, जो और साथ ही साथ अति कुपोषित बच्चे, इनकी अनुपूरक पुष्टाहार की डीआई में अंकित जो संख्या है प्रेषित करते हुए आंगनबाड़ी केंद्रवार वास्तविक लाभार्थियों की संख्या की सूचना Google sheet anganwadi centre wise total actual जो बेनिफिशरी हैं उनके माध्यम से एक सप्ताह के भीतर प्रेषित करने के निर्देश दिए गए थे। परंतु अभी जो है आपके द्वारा यानी डीपीओ लोगों के द्वारा अब तक गूगल सीट में आंगनबाड़ी केंद्रवार वास्तविक लाभार्थियों की जो संख्या है वो अंकित नहीं की गई है, जिसके कारण अनुपूरक पुष्टाहार के आपूर्ति निर्देश निर्गत नहीं किए जा सके हैं। तो यहां पर आप देखिए बोला यह जा रहा है, तो ऐसे में लिखा है अतः आपको पुनः निर्देशित किया जाता है कि दिनांक 24/12/2021 को प्रेषित गूगल सीट के निर्धारित कॉलम में सर्वे के अनुसार आंगनबाड़ी केंद्रवार वास्तविक लाभार्थियों की संख्या दिनांक 6 जनवरी को अपराह्न 12 बजे तक अनिवार्य रूप से अंकित करना सुनिश्चित करें तथा पोषण ट्रैकर में भी सर्वे के अनुसार ही वास्तविक लाभार्थियों की सूची भी फीड कराएं, जिससे पोषण ट्रैकर पर भी वास्तविक लाभार्थी ही प्रदर्शित हों। यदि उक्त तिथि तक सूचना प्रेषित नहीं की जाती है तो यह माना जाएगा कि आपके जनपद के लाभार्थियों में कोई संशोधन ही नहीं है। तो डॉक्टर सारिका मोहन निदेशक ने एक ये लेटर कल 4 तारीख को जारी कर दिया। तो अब आप सब भाई बहनों को हम समझा रहे हैं कि यहां पर जो डीआई में अंकित पुष्ट अनुपूरक पुष्टाहार की जो डीआई है, जिस अनुसार आपका राशन आता है, तो उस वाले जो वास्तविक लाभार्थी हैं उस अनुसार ही सूचना यहां पर मांगी गई गूगल सीट में, और ये पहले भी मांगी गई लेकिन डीपीओ लोगों ने ऊपर निदेशालय को भेजा ही नहीं। इसके बाद यहां पर अब जो है आपके जो पोषण ट्रैकर पर लाभार्थी हैं उनको भी उतनी ही संख्या वहां पर फीड करनी है और डीआई के अनुसार ही वहां पर वास्तविक लाभार्थी ही फीड होने हैं। तो अगर संशोधन करना है तो उसमें वो कर लो, डीएक्टिवेट कर रहे हैं तो डीएक्टिवेट कर लो, यानी उनको हटा दो पोषण ट्रैकर से। तो ये चीजें हैं, वास्तविक लाभार्थी आपके होने चाहिए जहां पर जितने हैं। तो यहां पर डेटा अलग जो अलग नहीं रहना चाहिए। यहां पर देखिएगा सुनीता बहन आती है अयोध्या से और उन्होंने अपने वहां से किए लेटर जो है भेजा हुआ है। आगे चलते हैं और आपको बताते हैं। अब यहां पर आपको बताना चाहेंगे भर्ती निकली है तो ये राजस्थान में निकली है, बीकानेर से निदेशक जो है प्रारंभिक शिक्षा के, उन्होंने एक लेटर जारी किया है। तो जानने का प्रयास आप सब भाई भी बहन बहन करना कि ये किस लेवल की भर्तियां हैं। लिखा है माननीय मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत जी के द्वारा देना जो है यहां पर निर्णय लिया गया है कि प्रारंभिक शिक्षा विभाग के द्वारा, का किसके, प्रारंभिक शिक्षा विभाग के द्वारा बत्तीस हजार तृतीय श्रेणी शिक्षकों की भर्ती की विज्ञप्ति जारी की गई है। 10 जनवरी 2022 से 9 फरवरी 2022 तक आवेदन फॉर्म भरे जाएंगे। तो आवेदन फॉर्म कब से भरे जाएंगे? 10 जनवरी से स्टार्ट हो जाएंगे और 9 फरवरी 2022 तक आवेदन भरे जाएंगे। तो अब चलते हैं नीचे और सरकारी आदेश को ही हम लोग जो है ढंग से देखते हैं और जानने का प्रयास करते हैं। तो ये रहा 31/12/2021 को जारी कार्यालय निदेशक प्रारंभिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर से आदेश। प्रश्न नोट में क्या लिखा गया ध्यानपूर्वक सुनिएगा कि प्रारंभिक शिक्षा विभाग के द्वारा राजस्थान प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालय में अध्यापक सीधी भर्ती 2021-22 के अंतर्गत अध्यापकों के बत्तीस हजार पदों पर सीधी भर्ती के लिए विज्ञप्ति जारी की गई है, जिसके अंतर्गत प्रारंभिक और उच्च प्रारंभिक जो विद्यालय हैं, तो उच्च जो प्राथमिक विद्यालय हैं वहां के जो अध्यापक लेवल प्रथम एवं लेवल द्वितीय सामान्य शिक्षा एवं विशेष शिक्षा के पदों पर राजस्थान पंचायती राज नियम उन्नीस के प्रावधानों के अनुसार पात्र अभ्यर्थियों के नियम जो है निम्नानुसार ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। तो यहां पर आप देख सकते हो लिखा गया है विज्ञापन संख्या व दिनांक, गैर अनुसूचित क्षेत्र के जो हैं अध्यापक लेवल प्रथम, तो यहां पर आप देख सकते हो इनका ग्यारह हजार सामान्य शिक्षा जो है आप विज्ञप्ति पदों की संख्या लिखी सामान्य शिक्षा के लिए, विशेष शिक्षा के लिए चार सौ चालीस पद हैं, कुल यहां पर जो है ग्यारह हजार नौ सौ चालीस पद हैं। इधर दूसरा देखिए इकतीस बारह से ये सब स्टार्ट है। अनुसूचित क्षेत्र में जो है अध्यापक जो है लेवल प्रथम और सामान्य शिक्षा के पैंतीस सौ और साठ विशेष शिक्षा के, और यहां पर जो है पैंतीस सौ साठ जो टोटल। इधर गैर अनुसूचित क्षेत्र में अध्यापक लेवल द्वितीय और तेरह हजार चार सौ बीस सामान्य शिक्षा के, चार सौ पैंतालीस विशेष शिक्षा के और तेरह हजार आठ सौ पैंसठ जो है कुल है। साथ ही अनुसूचित क्षेत्र में अध्यापक लेवल द्वितीय पच्चीस सौ अस्सी जो है यहां पर सामान्य शिक्षा के, पचपन जो है विशेष शिक्षा के और छब्बीस सौ पैंतीस यहां पर कुल। तो यहां पर इकतीस लिखे हुए इकतीस हजार सामान्य शिक्षा के हो गए और एक हजार विशेष शिक्षा के हो गए और बत्तीस हजार पदों पर यह कुल जो है भर्तियां निकली हैं। अब आगे क्या लिखा है, लिखा गया है यहां पर उक्त पदों हेतु इच्छुक आवेदक जो है दिनांक 10 जनवरी से 9 फरवरी की रात्रि 12 बजे तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। इच्छुक आवेदक उक्त निर्धारित अवधि में यहां पर आप देख सकते हो रिक्वायरमेंट वगैरह dot Rajasthan dot government dot in पर S S O I D के माध्यम से ऑनलाइन जो है आवेदन करेंगे। विस्तृत विज्ञप्ति तथा जिलेवार पदों का विवरण विभागीय वेबसाइट जो है W W W dot educational जो education dot Rajasthan dot government dot in पर जो है आप लोगों को उपलब्ध रहेगी। साथ ही लिखा गया है कि इच्छुक आवेदक को उसकी योग्यता एवं पात्रता के अनुसार संबंधित पद के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। एक से अधिक पद की योग्यता एवं पात्रता होने पर प्रत्येक पद के लिए अलग अलग आवेदन पत्र भरना होगा। ऑफलाइन आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे, ऑनलाइन आवेदन ही आप लोगों को करने हैं। साथ ही गैर अनुसूचित क्षेत्र में यहाँ पे लिखा हुआ है जो है नॉन टीएसपी जो है एरिया, उसमें विज्ञप्ति पदों के लिए विरुद्ध अनुसूचित क्षेत्र के सहित संपूर्ण राजस्थान और राजस्थान के बाहर के निवासी आवेदन कर सकते हैं। तथा तो यहां पर राजस्थान के बाहर के भी लोग हैं वो भी कर सकते हैं। लिखा गया है कि गैर अनुसूचित क्षेत्र के विज्ञप्ति पदों के विरुद्ध अनुसूचित क्षेत्र जो है सहित संपूर्ण राजस्थान एवं राजस्थान के बाहर के निवासी आवेदन कर सकते हैं तथा अनुसूचित क्षेत्र के विज्ञप्ति पदों के विरुद्ध केवल राजस्थान राज्य के अनुसूचित क्षेत्र के मूल निवासी सद्भावी निवासी ही आवेदन के पात्र माने जाएंगे। तो यहां पर जो अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत विज्ञप्तियां हैं उनमें जो है यहां पर केवल राजस्थान वाले, बाकी जो है यहां पर आप लोगों ने देखा गैर अनुसूचित क्षेत्र में जो है वहां पर आप लोगों को बाहरी राज्यों के भी आप फॉर्म भर सकते हैं, चाहे आप उत्तर प्रदेश से हो अन्य किसी स्टेट से हो। तो यहां पर आप देख सकते हो गैर अनुसूचित क्षेत्र में मैंने आपको बताया यहां पर अध्यापक लेवल द्वितीय है, तेरह हजार चार सौ बीस सामान्य शिक्षा के लिए पद है, चार सौ पैंतालीस विशेष शिक्षा के लिए पद है। इस तरह से निकली है। आवेदन पत्र ऑनलाइन अंतिम रूप से सबमिट करने के पश्चात आवेदन में किसी भी प्रकार का परिवर्तन, एडिटिंग जो है अनुज्ञेय नहीं होगा तथा एडिटिंग, गलत सूचना तथा संपूर्ण यहाँ पर अपूर्ण आवेदन के सुधार के लिए कोई प्रार्थना पत्र स्वीकार नहीं होगा। अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन के अंतिम रूप से सबमिट करने से पहले ही सुनिश्चित कर लें कि यहाँ पर उनको कोई यहाँ पर दिक्कत तो नहीं है। अगर दिक्कत है तो उसको अपना सुधार लो। तो दस्तावेजों के अपलोड करने पर अभ्यर्थियों के विरुद्ध कानूनी कार्रवाई होगी अगर उसमें बाद में गलत सूचनाएं पाई जाती हैं। नीचे लिखा है सामान्य वर्ग, क्रीमी लेयर वर्ग के अन्य पिछड़ा वर्ग या अति पिछड़ा वर्ग तथा राज्य के बाहर के समस्त वर्ग के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए सौ रुपया आवेदन शुल्क है। साथ ही राजस्थान राज्य के नॉन क्रीमी लेयर श्रेणी के पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को सत्तर रुपया फीस है। और समस्त विशेष जो है योजन तथा राजस्थान राज्य के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और सहरिया वर्ग के लिए साठ रुपया है। तो यहां पर ये चीजें यहां पर दी गई हैं। और बाकी आगे आप लोगों को बताया जा रहा है, लिखा है कि उक्त निर्धारित शुल्क के अभाव में आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। इसके लिए अभ्यर्थी स्वयं जिम्मेदार होगा एवं शुल्क एक बार जमा होने पर वापस भी नहीं लौटाई जाएगी, ये भी इसमें लिख दिया गया है। तो यहां पर आप लोग देखिएगा ये चार ये चीजें आई हैं। निदेशक प्रारंभिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर से एक ये लेटर जारी हुआ है और बढ़िया सा मौका है अदर स्टेट के भाई बहनों के लिए। अगर आप जो है इसमें फॉर्म अप्लाई करना चाहो शिक्षक भर्ती में, अगर आप उसके योग्य हो तो अधिक जानकारी आप लोगों को मैंने बताया विभागीय वेबसाइट पर उसी पर मिल जाएगी। तो यहां पर अब बात करते हैं, सबाना बहन आती है बिजनौर से और बिजनौर में एक ये लेटर निकला था, यहां पर वोटिंग प्रतिशत कम रहने वाले बूथों पर मतदाता जागरूकता अभियान संचालित कराने के विषय में था। तो यहां पर बोला गया था कि उपरोक्त विषय के संबंध में अवगत कराना है कि विधानसभा निर्वाचक 2017 में जनपद में औसतन जो वोटिंग का परसेंटेज था उसके सापेक्ष जिन बूथों पर वोटिंग प्रतिशत कम रहा है उन बूथों की सूची भी यहां पर निर्देश के साथ में प्रेषित की जा रही है। संबंधित विभाग अन्य विभाग से आपस में समन्वय स्थापित कर लो और अपने अधीनस्थ जैसे जो कर्मी हैं, जैसे जिनमें आंगनबाड़ी हैं, आशा हैं, ग्राम स्तरीय कर्मचारी हैं, लेखपाल हैं, ग्राम पंचायत सचिव हैं, रोजगार सेवक हैं, बेसिक शिक्षा परिषद के शिक्षक हैं और आंगनबाड़ी सहायिका ये हो गई। मतदाता जागरूकता एवं नैतिक मतदान अर्थात स्वीप योजना के अंतर्गत मतदाताओं जैसे कि विशेष तौर पर युवा, महिला, दिव्यांग और वरिष्ठ नागरिक मतदाता, इनको मतदान करने के प्रति जागरूक करो। नैतिक मतदान करने तथा वोटिंग प्रतिशत को बढ़ाने संबंधी विषय पर संबंधित बूथों एवं आच्छादित क्षेत्रों में कार्यक्रम चलाओ, जैसे कि नुक्कड़ नाटक है, चौपाल है, गीत संगीत है, डोर टू डोर संपर्क वाले हैं, रैली है, प्रभात फेरी है, मसाल रैली है, कठपुतली नृत्य है, मतदाता जागरूकता से संबंधित पोस्टर हैं, बैनर सार्वजनिक स्थानों पर लगवाओ, स्लोगन लिखवाओ, मतदाता की जो है अपील हेतु संकल्प पत्र भरवाओ, संगोष्ठी कराओ, चुनाव पाठशाला कराओ, वोटर जो है अवेयरनेस फॉर्म भरवाओ, इस तरह से तो आयोजित कराना इन चीजों को सुनिश्चित करो तथा मतदाताओं को मतदाता के रूप में अपने मताधिकार का निष्पक्ष, स्वतंत्र एवं निर्भीक होकर के प्रयोग करने के लिए भी प्रेरित करो एवं मतदाता जागरूकता के संबंध में व्यापक रूप से प्रचार प्रसार कराने जो है उसकी कार्रवाई भी करो, जिससे कि आगामी विधानसभा निर्वाचक 22 में संबंधित चिन्हित बूथों पर वोट का परसेंटेज को बढ़ाया जा सके। तो यहाँ पर इसके लिए आया है electronic media, print media, social media, इनमें प्रचार प्रसार भी कराओ। तो यहाँ पर ये चीजें दी गई हैं। तो अब ये आज का वीडियो हम यहीं तक रखते हैं और आपसे कहना चाहेंगे कि वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। एक और खबर रह गई, पूजा बहन प्रयागराज से आती हैं। ये 2 जनवरी को लेटर निकला था, जो खबर निकली थी कि जो है 15 आंगनबाड़ी कार्यकर्ता में खिलौने, साइकिल और बर्तनों का वितरण किया गया है। तो ये प्रयागराज का मैटर है। जिलाधिकारी प्रयागराज संजय खत्री के द्वारा बाल विकास परियोजना कोराओं की आंगनबाड़ी केंद्र जो यहाँ पर बैंदवार कला, पटेहरी, अयोध्या, देवघाट, अलवा एवं बाल विकास परियोजना मेजा की आंगनबाड़ी केंद्र डेलाहा, बरसौता और तेंदुआ कला, मेजा और तेंदुआ कला टू तथा बाल विकास परियोजना शंकरगढ़ की आंगनबाड़ी केंद्र जैसे कि लोहारगरा, गाढ़ा कटरा, बनबिहरिया और बसहरा, अब उपहार, बेनीपुर की कार्यकर्तियों के लिए खिलौने, बर्तन, साइकिल, ब्लैक बोर्ड आदि का वितरण यहाँ पर कराया गया है। तो अच्छी बात है। तो यहाँ पर आज।